अभी सफ़र पे जा रहा था कराची एयरपोर्ट पे, तो फ़्लाइट लेट थी और लेट भी माशाल्लाह पाँच घंटे, और फैमिली के साथ जा रहा था मैं। तो मेरा इरादा था दिन में जाऊंगा, हालांकि दिन का टिकट थोड़ा महंगा भी था। तो आगे कहीं जाना था बयान के लिए, तो बच्चे भी साथ हमारे। तो मैं अक्सर कोशिश करता हूँ कि कहीं सफ़र करूँ तो बच्चों को साथ लेके जाऊँ। ये मैं शो मारने के लिए नहीं बता रहा, ये मैं आप लोग को इसलिए बता रहा हूँ कि हत्तल इम्कान सफ़र में अपने घर वालों को थोड़ा सा इज़्ज़त बोलो भाई दे दिया करें, माजरत के साथ, ठीक है ना। कहीं जाया करें घूमने फिरने या कहीं तो ले जाएं साथ में, अगर अल्लाह ने माली वसाइल दिए हैं। गुंजाइश नहीं है तो फिर बेगम को बता दे, बेगम ये अंडे घर में लाना मुश्किल हो रहा है तो मैं जहाज़ों में घुमाना शुरू कर दूँ। जहाज़ में नहीं ट्रेन में ले जाएं, ट्रेन में नहीं बस में ले जाएं। तो बिल्कुल जो है ना, जब से शादी होती है बस वो एक दफ़ा हनीमून का एक रिवाज है, उसके बाद से वही ताल्लुकात जो ख़राब होना शुरू होते हैं वो अब लतीफ़े बने हुए लोगों के। एक आदमी की नई नई शादी हुई, हनीमून पे गया लेके बीवी को, तो दुल्हन अभी नई नई दुल्हन थी, तो ठोकर लगी है तो एकदम पाँव उसके देख रहा है कि चोट तो नहीं लगी कोई, ज़ाहिर है डेंटिंग पेंटिंग का कोई काम ना करवाना पड़े ना मुझे, कोई ऐसा ना कोई <laughs> बिल्कुल नई नवाली नई नवेली, जैसे गाड़ी जब शोरूम से आती है तो कैसा केयर की जाती है ना, तो बेगम कुछ तकलीफ़ तो नहीं हुई बहुत। फिर दो चार साल के बाद दोबारा कहीं सफ़र हुआ तो ठोकर लगी, अब थोड़ा सा स्टाइल क्या हो गया, चेंज हो गया, बस अच्छा ठीक, थोड़ा ख्याल किया करो। चार पाँच साल के बाद दोबारा जाना हुआ, ठोकर लगी, अरे अंधी हो <laughs> अंधी है नजर नहीं आता। तो जितनी पुरानी होती रहती है ना ताल्लुकात, जो मार्केट में शौहर भी कभी ऐसा ही है, जब शादी नहीं नहीं होती है दुल्हन को अपने मियाँ से बड़ी मोहब्बत, मेरे मियाँ हैं इनसे मिली है। थोड़ा सा पुराना हो गया तो अब उसकी वैल्यू खत्म, और बुढ़ा हो गया तो फिर तो किसी काम का नहीं है, फिर तो बच्चों के साथ मिल के उसको सताती हैं। अल्लाह माफ़ फरमाए, जो ज़्यादातर की बात नहीं कर रहा मैं, जो बयान नहीं सुन रही उनकी बात कर रहा हूँ। तो फिर तो बेटों के साथ मिल के उस बुढ़े को जो तंग करती है ना, जो केसेस आते हैं पूरा, क्योंकि अब निचोड़ लिया ना, खर्चा मकान भी हो गया, सब हो गया, बच्चों की, अब किस काम का है भाई तू, अब किस काम का है। तो बेटों के साथ मिल के वो बेचारा, उसकी आदत वही होती है पुरानी ऑर्डर चलाने वाली, मगर अब सुनने वाला कोई नहीं होता। पहले तो आपके इसलिए भी सुनते थे भाई आप नाश्ता भी आपकी डबल रोटी भी आप लेकर आएंगे, अंडे भी आप लेकर आएंगे, आप क्या है भाई, तो बैठा हुआ है खांस रहा है। तो नेक औरत बुढ़ापे में अपने शौहर के साथ वफा करती है, याद रखो, वो जन्नती औरत है। वो क्या है भाई, बेटों का साथ नहीं दूंगी, अब लड़ा इख्तलाफ होगा तो मैं किसका साथ दूंगी, शौहर का। ये औरत के ख़ानदानी होने की दलील होती है। वफादार औरत ये करती है भाई, जैसा मर्जी है अपने, लेकिन अब चूंकि बेटों से मफाद है ना, मफाद बेटों से है, मगर साथ किसका देगी, शौहर का।
बोले कि तुम ज़िंदगी में बाद में आए हो, मुझे ठिकाना इसने दिया है, तुम्हें भी इसी ने खिला पिला के बड़ा किया है। और याद रखो सौ फीसद कामिल दुनिया में कोई भी नहीं होता, तो फॉल्ट उसमें आप में भी है, बच्चों में वो तो है। ज़्यादा देखा जाता है कि ज़्यादा यानी एहसानात खामियों से ज़्यादा हैं या नहीं है। तो इसीलिए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ख़वातीन के जहन्नम में जाने का एक बहुत बड़ा सबब शौहर की नाफरमानी है। ख़वातीन फिर कहती हैं हमारे ख़िलाफ़ बयान कर, आपके ख़िलाफ़ नहीं बयान कर रहा, आपको के घर को बसाने की कोशिश कर रहा हूँ और आपको जन्नत में ले जाने की कोशिश कर रहा हूँ, एक्सक्यूज़ मी, ठीक है ना। तो मोहब्बत कर लो उस बेचारे मखनचू से जो तुम्हारी ज़िंदगी में आ गया है, ठीक है ना। पहले तो तलाश करती हैं वजीफ़े, कोई अच्छा रिश्ता मिल जाए, वजीफ़े भी करवा लिए और दुआएं भी हो। जिनकी बेचारियों की नहीं हो रही उनकी ज़िंदगी देखो कैसे गुजर रही। हाँ कोई बहुत ख़राब हो, ज़ालिम है, तो हम तो फिर खुद ऐसी ख़वातीन को कहते हैं इससे अलहदगी लो, फिर हम उस मर्द की हिमायत नहीं करते जो अपने बेसिक हुकूक ही अदा नहीं कर रहा, खाम खाम घर में चंगेज़ खान की तरह दाखिल होता है, बात ही नहीं करता। बाज़ लोग ऐसे भी होते हैं बच्चों को प्यार नहीं कर रहे, उनको टाइम नहीं दे रहे। तो मैं सफ़र पे जा रहा था तो बच्चे भी साथ थे। अब फ़्लाइट पाँच घंटे माशाअल्लाह लेट, अब बैठे हुए कहाँ जाएं पाँच घंटे के लिए। तो बैठे बैठे फिर मैं ऐसे मौके पे फ़ायदा उठाऊँ, व्हाट्सएप में जितने पुराने पुराने क़ब्ल मसीह के मैसेज आए हुए हैं, कोई पुराने ताल्लुकात वाले, उनसे फ़ोन किया, सारे निपटो। वो लोग भी कहते हैं आज मुफ्ती साहब को हो क्या गया है, काश तो बड़ी लंबी गपशप लगा रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, कभी फ़ोन नहीं उठाते थे, तो सारे ऐसे निपटा देता हूँ। तो मैं बैठा हुआ था, एक खातून आई, बिल्कुल ही लिबरल किस्म की खातून, हुलिये से लगता है ना कि कोई ज़्यादा मज़हब को फॉलो नहीं करती। कहा मुफ्ती तारिक मसूद साहब है? मैंने कहा जी हाँ। कह रही है मैं दो तीन सवाल आपसे पूछूंगी, लेकिन आप मुझे बताएं गुस्सा तो नहीं आएगा आपको? मैंने कहा नहीं इंशाल्लाह, सवाल पे नहीं आएगा, अगर कोई सवाल पूछो तो नहीं आएगा, अब गालियाँ देना शुरू कर दो मुझे तो फिर फिर भाई कोई सवाल तो कुछ भी पूछा जा सकता है ना। कह रही नहीं मैंने बाज़ मौलवियों को देखा है, उनसे कोई सवाल पूछो तो एकदम वो कुफ्र का फतवा लगा देते हैं। मैंने कहा भाई आपने जो पूछना है आप पूछें। बाज़ लोगों के दिल में, अब मैं ये इस खातून का वाक़या क्यों सुना रहा हूँ, वाकई इसको इश्कालात थे और ये चाहती थी मेरे मेरी कन्फ्यूजन दूर हो, तो उसको उस इश्कालात के जवाब अल्हम्दुलिल्लाह मिल गए। तो वो इन्होंने वही इश्कालात जो गैर मुस्लिमीन के होते हैं ना, नबी ने शादी इतनी कम उम्र लड़की से क्यों करी, ये इनके जो दो चार यही घूम घूम के इनके को बेचारों को कुछ मिलता है ही नहीं <laughs> ठीक है ना, कि नबी ने शादी इतनी कम उम्र खातून से क्यों कर ली, अम्मी आयशा से, और फिर ये क्या हिकमत थी, वो मैंने बताया उनको, खैर मुतमईन हो गई जवाब से। और दो चार इसी किस्म के इश्कालात जो कॉमन है, जो अक्सर लोग पूछ रहे होते हैं। तो कहने लगी कि मैंने कहा अब भी कोई एतराज़ है ना आपके जहन में पूछ लें, फ्लाइट तो पाँच घंटे <laughs> लेट है, बिला तकल्लुफ़ पूछें। फिर कहने लगी गुस्सा तो नहीं आएगा? मैंने कहा नहीं आएगा।
तो खैर वो उन्होंने पूछे, फिर उन्होंने नंबर भी लिया कि कोई, मैंने कहा मैं फ़ोन उठाता नहीं हूँ लेकिन कभी उठा लिया तो आप, और फिर मैंने कहा कि दुनिया में बहुत सारे उलमा हैं, किसी से भी कोई भी संजीदा आलिम आपके सवाल पे गुस्सा नहीं होगा। आपको पता नहीं किस मौलाना से आपका वास्ता पड़ा है जो गुस्सा हो रहा है। हमने तो देखा है उलमा गुस्से नहीं होते। गुस्सा जब आता है इंसान को जब आपका मकसद सवाल नहीं हो बल्कि आपका मकसद दूसरे को नीचा दिखाना। तो यूट्यूब पे जो मुल्हिद और एथियस्ट लोग काम कर रहे हैं ना, इनका मकसद इश्कालात नहीं होता, ये तमस्खुर मजाक उड़ाना है। देखो ये खातून भी लिबरल थी, बिल्कुल लिबरल स्टाइल इनका लग रहा था, मजहब से कोई इनको लगाओ, लेकिन कुछ इश्कालात की वजह से ना, तो अब आते ही ये मेरा मजाक उड़ाना शुरू कर देती हैं। ये बच्चे आपके हैं? हाँ जी मेरे हैं। ये कोई इंसानियत है? हैं? पांच बच्चे थे मेरे उनसे ना, ये पांच बच्चे लेके आप घूम रहे हो, कोई इंसानियत है? बच्चे दो ही अच्छे नहीं होते। और फिर एक मौलवी की तस्वीर दिखाती मुझे, ये देखो इतनी मोटी तोंद वाला बकरे खा के, इसका कहती मुफ्ती साहब मुझे इसके बारे में वजाहत करें। तो मैं वजाहत करता, मैं कहता बीबी अपना रास्ता लो भाई, जाओ, हमारा टाइम ज़ाया नहीं करो। तो जो आपको Islam के ख़िलाफ़ जो कुछ मिलेगा ना यूट्यूब पे, उसमें तमस्खुर का लहजा, तमस्खुर, मजाक, हंस रहे हैं, तो ये साफ इस बात की अलामत है कि आप दूसरों को दर्स देते हो कि हम ये मौलाना लोग जो है ना वो वो क्या करते हैं, ये गुस्से में आ जाते हैं और ये मजाक करते हैं और यूं करते हैं, बात ये यानी इनको एटीट्यूड नहीं होते। तो आपके स्टाइल से पता चलता है कि आपके पास दलाइल नहीं है। तभी आप मौलवियों का बहुत मजाक उड़ाते हैं, मदरसों पे इल्ज़ामात, मौलवियों पे इल्ज़ामात। वो मौलवी अगर किया भी है किसी मौलवी ने तो Islam ने कोई हर मौलवी का ठेका थोड़ी लिया हुआ है भाई। Islam ने तो मेरी भी जिम्मेदारी नहीं ली है कि पंद्रहवीं सदी में MuftiTariqMasood साहब होंगे, वो वो बहुत नेक होंगे। अगर अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह हम सब की हिफाजत करे, खुदा ना ख्वास्ता मैं किसी गुनाह में मुब्तला हो जाता हूँ और आप देख लेते हैं, तो इसका Islam से कोई ताल्लुक नहीं है। अब आप वीडियो बनाइए, देखो मुस्लिम ऐसे होते हैं, Islam ये कहते, Islam थोड़ी कह रहा है भाई, वो उसका अपना ज़ाती मामला है। तो तो उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि मुनाफिक की तीन निशानियां हैं, उनमें एक अलामत आपने बताई कि जब वो झगड़ा करता है, बहस करता है तो गालियां देता है। मुझे ये हदीस समझ में नहीं आती थी, अब समझ में आती। तमस्खुर भी गालियों की एक किस्म है ना, यानी दलाइल नहीं होते तो उल्टे सीधी हाँकना शुरू कर देते।